कभी देखा है एक पैन में बर्फ़ को ऐसे डलते हुए? या कभी इस बर्फ़ के ऊपर गुलाब की पंखुड़ियों को डलते हुए देखा था? मैंने तो नहीं देखा था। तो मैंने भी वाइफ से पूछ ही लिया। तो बोलने लगी, शादी को इतने साल हो गए हैं, लेकिन आज भी मैं एक ही चीज़ चाहती हूँ कि मैं तुम्हें अच्छी से अच्छी रेसिपी एक घर में बना के डेली दे सकूँ। उन्होंने बर्फ़ और गुलाब जल के ऊपर थोड़े सी सौंफ भी डाली। मुझे लगा सौंफ तो ख़राब हो जाएगी तो मैंने कहा, ये तुम क्या कर रही हो? तो बोली, देखो, मैं रोज़ ही एक चीज़ सोचती हूँ कि तुम्हारे को अच्छी से अच्छी बेस्ट टू बेस्ट रेसिपी दे सकूँ अच्छा खाना दे सकूँ और वही मैं अपने बच्चों के लिए भी सोचती हूँ। और हर एक महिला घर में ये ज़रूर सोचती होगी कि वो आज अपने हस्बैंड को या बच्चों को बेस्ट टू बेस्ट चीज़ खिलाए पिलाए। आज मैं आपके लिए एक यूनिक रेसिपी बना रही हूँ। ये जो बर्फ़ का पानी है, इसमें मैंने थोड़ी गुलाब की पंखुड़ी और सौंफ के साथ इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती डाल दी है। मैंने कहा, अब तुम ये मत बताना कि तुम ये चाय बना रही हो सौंफ और गुलाब वाली। कहती, नहीं, मैं ये चाय नहीं बना रही। चाय बना रही होती तो सीधा सीधा बता देती, उसमें नया रेसिपी क्या था? तो मैंने कहा, भला क्या बन रही है? जब तुम कह ही रही हो ये नई रेसिपी है तो क्या है ये रेसिपी? बोली, ये जो बर्फ़ का पानी है इसमें हमने गुलाब की पंखुड़ियाँ, थोड़ी सी सौंफ और हल्की चाय पत्ती को अच्छे से उबाल लेना होगा। पानी कुछ कम लग रहा है तो मैं बढ़ा लेती हूँ। मैंने कहा, तुम्हारी मर्ज़ी, तुम जानती हो बना क्या रही हो, पानी बढ़ाना है तो बढ़ा लो। तो बोली, देखो, हम लोग यही चाहते हैं घर पे गृहिणियाँ कि अच्छे से अच्छा खाना अपनी फैमिली को दे सके, बना सकें, इसलिए रोज़ रोज़ आइडियाज़ लाने की कोशिश की जाती है। पर रोज़ रोज़ नए नए आइडियाज़ लाए कहाँ से, हम भी ये सोचते हैं। तुम्हें तो लगता है हम काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। खाना बनाना, ऊपर से अच्छा बनाना, स्वादिष्ट बनाना, ताकि आप लोगों को अच्छा लगे, ताकि हमारी जो मेहनत है वो सफल हो सके। मैंने कहा, आज इस बात का एहसास तो मुझे हो रहा है कि तुम लोग Kitchen में कितनी मेहनत करते होगे हम लोगों के लिए, बच्चों के लिए। तो बोली हाँ। तो आज ये जो सामग्री बन के तैयार हो रही है, इसको अच्छे से बॉयल दिलाना था। मैंने कहा ठीक है, बॉयल तो आ गया है, अब इसका करना क्या है? बोली अब इसको बॉयल करने के बाद झटपट जैसे ही सबके इंग्रेडिएंट्स की खुशबू इस पानी में आ जाएगी, हमें इस गैस को कर लेना होगा बंद। तो मैंने कहा ये बॉयल आ गया है, एक बॉयल काफ़ी होगा या कुछ बॉयल और चाहिए? तो बोली हल्का सा और बॉयल आने दो और उसके बाद मैं बस गैस गैस को बंद करने लगी हूँ। मैंने कहा ठीक है। तो ये सिर्फ यही तीन चीज़ों से रेसिपी बननी थी, तो अभी बना क्या है समझ में नहीं आया। खुशबू काफ़ी अच्छी आ रही है, लेकिन बनने की प्रक्रिया समझ में नहीं आई। तो बोली हमने बर्फ़ वाले पानी में सौंफ, गुलाब की पंखुड़ियाँ, चाय पत्ती को सिर्फ अभी उबाला है और जैसे ही अब मैं गैस बंद करूँगी तो इसमें कुछ अन्य मिश्रण या फिर अन्य चीज़ें डालूँगी। मैंने कहा ठीक है, क्या क्या डलने वाला है बताओ। तो बोली इसमें मैं नींबू का इस्तेमाल करने वाली हूँ, थोड़ी चीनी का या फिर गुड़ का इस्तेमाल करने वाली हूँ और एक दो चीज़ें हैं बेसिक बेसिक सी, आगे आपको पता चलेंगी। मैंने कहा ठीक है, तो कब इस्तेमाल होगा? तो बोली पहले तो गैस बंद करा है जैसे मैंने कहा था, और अब मैं इसको छानूंगी। तो हमारे को ये जो पानी मिल जाएगा, इसी पानी का हमें आज इस्तेमाल कर लेना होगा और इसी पानी से हम आगे की प्रक्रिया को पूरा करेंगे।
मैंने कहा, भला ये पानी किस काम का? तो बोली, ये पानी तो महँगे महँगे दामों में बाज़ार में पीते तो हो, लेकिन है क्या जानते नहीं हो। मैंने कहा, क्या है भला? कहती, पहले इसको बर्फ़ डाल के नॉर्मल करने दो, उसके बाद इसके अंदर थोड़ी सी चीनी या फिर ब्राउन शुगर या फिर बूरा डालने दो। मैंने कहा, ठीक है, ये क्या है? तो बोली, ब्राउन शुगर है ये। और इस पूरे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैंने कहा, ये मिक्स कर लिया है, मैं महँगे महँगे दामों में लेता हूँ बाज़ार में, कौन सी चीज़ है भला? हम भी तो जाने, जो तुम कहती हो कि इतनी ज़िम्मेदारी का काम है रोज़ रोज़ नई नई चीज़ें बनानी पड़ती हैं। तो बोली, बस अभी बताती हूँ, पहले जैसे मैंने बोला था नींबू की भी ज़रूरत है तो थोड़े नींबू के स्लाइसेस ले लेने दो। मैंने कहा, ठीक है, नींबू के स्लाइसेस तो हो जाएँगे, लेकिन अब तुम ये तो बताओ ये बना क्या है, ये क्या बना रही हो? कहती, जो आप बाज़ार जाके महँगे महँगे दामों में आइस टी पी के आते हो ना। मैंने कहा हाँ। वो आइस टी घर पे तैयार करी है। मैंने कहा, वाह, ये आइस टी है क्या, ऐसे ही तैयार होती है? कहती, लगभग ऐसे तैयार होती है, सबका अपना एक तरीका है तैयार करने का, कोई कैसे करता है, कोई कैसे करता है, लेकिन मेरे लिए मेरी आइस टी तो यही है। मेरी वाइफ बोली कि आप मेरी वाली अभी ट्राई करके देखो, आप रोज़ बाहर की तो करते ही हो। मैंने कहा कराओ, गर्मियाँ भी वैसे आगे आना शुरू हो गई हैं, आइस टी तो बड़ी अच्छी लगेगी। तो बोली पहले गिलास में थोड़ी बर्फ़, थोड़ा पुदीना और थोड़े से लेमन स्लाइसेस डालने दो, बस फिर ये आइस टी डाल के तुम्हारे लिए रेडी कर दी है। आप इस आइस टी का लुत्फ़ उठाओ, आप देखो कैसी बनी और मुझे बताओ। और यकीन मानिएगा, जब ये आइस टी मैंने पी, मेरे को इतनी टेस्टी लगी, इतनी टेस्टी लगी, मैं आपको क्या बताऊँ। मुझे लगा कि घर पे आसानी से आइस टी बनने वाली काफ़ी अच्छी चीज़ है। आप भी इसे ट्राई करके बताइएगा घर में कैसी लगी, मेहमानों को ट्राई कराया, बच्चों को। बहुत ही ईजी सा तरीका है, मात्र पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है। मैं चलता हूँ, आशा करता हूँ आपको ये रेसिपी और प्रक्रिया अच्छी लगी होगी, ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए हमें समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बता के जाइएगा दोस्तों, ताकि थैंक्स कर सके। Thank you.